नमस्कार, welcome to DICS। आज के लेक्चर में हम बात करेंगे कि khalistani movement kya hai, क्यों यूपीएससी के लिए ज़रूरी है और हमारे मेंस के जो GS3 का पार्ट है इंटरनल सिक्योरिटी, उसके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, तो उसके क्या-क्या रिपरकशंस आ सकते हैं, क्या-क्या पॉसिबल इंपैक्ट है और इंडिया फ्यूचर में क्या अपना वे फॉरवर्ड ले सकती है, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। राइट, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे कि khalistan की हिस्ट्री क्या है, फिर शुरुआत करेंगे कि क्यों अभी-अभी Current Affairs में ज़्यादा आया, फिर बात करेंगे कि क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं इस तरह की जो मूवमेंट है उसको पुश करने के, और उसके बाद we will talk कि क्या-क्या इंडिया के ऊपर इंपैक्ट आएंगे या तो फिर इंडिया के लिए वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। अब सबसे पहले हम अगर हिस्ट्री के बारे में बात करें तो खालिस्तानी जो है वो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में कहाँ से शुरू हुआ, तो that was 1929 Lahore session. अब लाहौर सेशन में जब मोतीलाल नेहरू जी ने पूर्ण स्वराज रेजोल्यूशन दिया तो पूर्ण स्वराज रेजोल्यूशन के सपोर्ट में तीन लोग नहीं थे, और वो कौन थे? तो first that was Mohammad Ali Jinnah जो मुस्लिम लीग के को रिप्रेजेंट कर रहे थे। Second doctor B R Ambedkar, उनका ऐसा कहना था कि 1929 रेजोल्यूशन के अंदर दलित को कोई स्पेसिफिक राइट्स नहीं दिए गए हैं और उनको पूरा पूरा ओवरलुक किया गया है, along with the other Hindus उनको इंक्लूड कर दिया गया है, which is not factually right. अब उनका ऐसा कहना था कि उसको हम इंक्लूड नहीं कर सकते क्योंकि Dalit have been treated differently, तो फिर उनके लिए डिफरेंट राइट्स होने चाहिए, स्पेशल पीपल के लिए स्पेशल राइट्स होने चाहिए, उसके बारे में वो बात कर रहे थे। And third was the master Tara Singh. Master Tara Singh ने उस टाइम पे जब ये पूरी डिबेट चल रही थी उस टाइम पे उन्होंने बोला कि we want greater Punjab. अब वो ग्रेटर पंजाब क्या होगा, तो जो रंजीत सिंह का जो पंजाब था वैसा ही पंजाब यहाँ पे होना चाहिए जो इंडिया एंड पाकिस्तान दोनों को कवर करेगा। ये जो प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम अब तक सामने नहीं आई थी। प्रॉब्लम हकीकत में सामने कहाँ पे आई, तो it was the partition of India. During the 1947 partition happened, everybody knows, India and Pakistan दोनों को डिवाइड करना था। अब इंडिया पाकिस्तान जब दोनों को डिवाइड करना था तो उस टाइम पे एक था यूनाइटेड पंजाब। अब यूनाइटेड पंजाब को भी डिवाइड करने की बात आई। क्यों ऐसा था? क्योंकि पंजाब ऐसी चीज़ थी जहां पे पंजाबीज तो लोग रहते रहते थे, गुरमुखी स्क्रिप्ट तो थी थी, बट वहां पे सिख भी थे। अब जो सिख थे वो दोनों तरफ थे, पंजाब के इस तरफ भी थे, पाकिस्तान पंजाब के उस तरफ भी थे। बट अगर हम इंडियन पंजाब के बारे में बात करें तो वहां पे मात्र 15% वो सिख थे। तो वो 15% सिख थे, तो आज मेजोरिटी कैसे बन गए? क्योंकि पार्टीशन के टाइम पे जो भी सिख वहां पे रहे वो सारे सिखों को मार के भगा दिया गया। जो लोग नहीं भागे उसको मार दिया गया, और जो लोग वहां पे थे उनको घर बार सब कुछ जमीन वगैरह घर छोड़ के सभी आना पड़ा। So they all shifted to the Punjab, that is now in India.
वो पंजाब जो है वो एज सच, वो जो पंजाब है पहले अकेला सिर्फ पंजाब नहीं था, उसके अंदर हरियाणा भी पार्ट था, उसके अंदर हिमाचल प्रदेश का कुछ कुछ हिली रीजन भी पार्ट था। अब ये जो प्रॉब्लम है वो धीरे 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 सॉल्व होती जा रही है। Everybody is living in a peace, but in between there is one thing जिसको कहा जाता है पंजाब सूबा मूवमेंट। पंजाब सूबा मूवमेंट चालू हुई इंडिपेंडेंस के बाद। जब ये मूवमेंट चालू हुई तो अगेन यही बात थी कि जो सिख है या तो जो पंजाबी लोग हैं उनको अपना एक सेपरेट स्टेट मिलना चाहिए। बट वो स्टेट में दिक्कत क्या थी, हरियाणा भी इंक्लूडेड था और हिमाचल के कुछ कुछ हिली रीजन भी इंक्लूडेड थे। तो अब सीन क्या होगा कि वहाँ पे अगेन कुछ कुछ एजिटेशन होगा। अब वो एजिटेशन को 1956 के हमारे स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट, कौन सा 1956 का स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट ने on the basis of language creation of state has been absolutely rejected. तो थोड़ा इनको डिसकंटेंट हुआ। जब यहाँ पे थोड़ी अनहैप्पीनेस वगैरह हुई तो हिंदू और पंजाबी सिख उन दोनों के बीच में थोड़े थोड़े क्लैशेस होते रहे थे, बट अगेन वो बड़े फ्रंट पे नहीं आ रहे थे, वो छोटे मोटे क्लैशेस कहीं कहीं रूरल गाँव में रहते थे। अब वो जो क्लैशेस है उन सभी की वजह से जो टेंशन बढ़ रहा था, तो सेंटर के ऊपर थोड़ा कुछ प्रेशर था कि भाई पंजाब को हमें सेपरेट करना चाहिए। बट वो प्रेशर तब तक फील नहीं हुआ जब हमारा वॉर हुआ। वॉर किसके साथ था हमारा 1956 का? पाकिस्तान के साथ वॉर था। वो पाकिस्तान में सिख ने they have shown great valour, they have shown great bravery, and फिर उसको फिर कुछ गिफ्ट की तरह या तो फिर ग्रेटिट्यूड की तरह हमने उनके जो राइट्स है उसको माना और फिर जाके हमने पंजाब का क्या कर दिया, ट्राइफर्केशन किया। देखिए बाइफर्केशन माने दो पार्ट, अब यहाँ पे हमने तीन पार्ट किए पंजाब के, तो पंजाब का क्या कर दिया हमने, ट्राइफर्केशन किया। पंजाब के ट्राइफर्केशन के पहले जो ये यूनाइटेड पंजाब था उसको हम कहते थे पेप्सू। पेप्सू जो है अब जाके डिवाइड हो रहा है। डिवाइड किस में हो रहा है, तो एक पार्ट बन रहा है पंजाब जहां पे सिख मेजोरिटी है, दूसरा पार्ट बन रहा है हरियाणा जहां पे हिंदी स्पीकिंग मेजोरिटी है, एंड तीसरा पार्ट जो थोड़ा सा हिली रीजन जा रहा है, कहाँ जा रहा है वो हिमाचल प्रदेश में जा रहा है। तो ये जब हुआ तब 1966 में ये पूरा जो जब रीऑर्गेनाइजेशन हुआ तब सिख्स वर मच मच हैप्पी। उनको ऐसा था कि अब हम हमारे हिसाब से ये पूरा कुछ कर पाएंगे। बट अगेन उसमें कुछ ऐसे रेडिकल सिख थे जिनको ये पसंद नहीं आया। जब ये पसंद नहीं आया तो फिर क्या हुआ, तो फिर ले आए वो आनंदपुर साहिब रेजोल्यूशन। जब ये आनंदपुर साहिब रेजोल्यूशन आया तब आनंदपुर साहिब रेजोल्यूशन में बात क्या हो रही थी कि Sikh will have own right to form own constitution according to the own norms, according to the own rules. तो ये अगेन भारत को लाजमी नहीं था। अब ये जो रेजोल्यूशन पास हुआ, ये रेजोल्यूशन सिखों ने पास किया, उन्होंने गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर बनाया। तब की जो गवर्नमेंट थी इंदिरा गांधी गवर्नमेंट ने इसके बारे में कुछ सोचा, बट उन्होंने कहा कि नहीं नहीं पूरा हम रेजोल्यूशन एक्सेप्ट नहीं कर सकते, कुछ कुछ चीज़ें एक्सेप्ट कर सकते हैं in terms of autonomy. But again.
By the time of 1980 ये जो रेजोल्यूशन है उसके जो भी जितने भी फैन फॉलोअर वगैरह थे सब कुछ स्लो डाउन हो गया, everything was going on quite nicely. अब उसमें एक था दमदमी टकसाल। क्या नाम है ऑर्गेनाइजेशन का? दमदमी टकसाल। दमदमी टकसाल जो है वो किसने बनाया? तो the name is Kartar Singh Bhindranwale. क्या नाम है? करतार सिंह भिंडरावाले। अब ये जो पूरा टकसाल है वो कहाँ पे था? तो एक भिंडरा, भिंडरा गांव में था। अब ये जो भिंडरा गांव की वजह से वहां पे रहने वाले को भिंडरा वाले कहते हैं, और उसी को फॉलो करते करते फिर जाके एक रिलीजियस लीडर सामने आया जिसका नाम क्या है? जरनैल सिंह। अब ये जरनैल सिंह जो है इन्होंने यही दमदमी टकसाल जो है उसको अगेन वो चीफ बने उसके, और फिर जाके वो हर एक जगह पे रिलीजियस प्रीचिंग करना चालू किए उन्होंने। और रिलीजियस प्रीचिंग करने के साथ साथ वो गुरु ग्रंथ साहिब को भी साथ में लेके घूमते थे। तो उस वजह से उनका नाम जो है फिर जाके क्या बन गया? सेंट जरनैल सिंह भिंडरावाले, राइट। तो इस तरह से उनका नाम ऐसा हो गया। Now what he did, he toured in a rural Punjab, he talked about the drug abuse, he talked about the alcohol abuse, he talked about the crime, and along with that he talked about the extremism as well. तो ये जो भिंडरावाले हैं धीरे धीरे उसकी पॉपुलैरिटी बढ़ती जा रही है, बढ़ते बढ़ते अब उसकी पॉपुलैरिटी को सामने काउंटर करने के लिए कौन आया? शिरोमणि अकाली दल। अब शिरोमणि अकाली दल ने पहले क्या किया था? आनंदपुर रेजोल्यूशन ले आए थे। अब शिरोमणि अकाली दल है उसने फिर भिंडरावाले के साथ हाथ मिला दिया, क्योंकि कैसा हुआ, शिरोमणि अकाली दल को ऐसा लग रहा था कि भाई हम ही है सब कुछ पंजाब में। अब भिंडरावाले है उसकी पॉपुलराइजेशन बहुत ही ज़्यादा वो पॉपुलर हो रहा है। सो दोनों ने क्या किया, अब जाके हाथ मिला लिए। हाथ मिलाने के बाद थोड़ी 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 मिलिटेंसी वहाँ पे स्टार्ट हुई, थोड़ा थोड़ा सेपरेटिज्म वहाँ पे स्टार्ट हुआ, और जो khalistan का जो आइडिया है वो वापस रीइमर्ज हुआ। By the time 1982 everything was going on, सब कुछ सही लग रहा था। वहाँ की जो गवर्नमेंट है वो भी ऐसा था कि कोई ये हमारे पर थ्रेट नहीं है ऐसा सिग्निफिकेंटली, बट थ्रेट के सामने ये जो भी फेस, जितना भी अच्छा फेस दिख रहा था, रिफॉर्मिस्ट फेस दिख रहा था, रेडिकल फेस दिख रहा था, उसके पीछे एक्सट्रीमिज्म का फेस था। और वहाँ पे ये जो भिंडरांवाले है उसने अपने हिसाब से बहुत ही ज़्यादा आर्म्स इकट्ठे किए थे, आर्मी को प्रिपेयर किया था, खुद की जो युवा आर्मी थी उसको प्रॉपरली प्रिपेयर किया, और प्रिपेयर करने के साथ साथ सभी को आर्म्स दिए, इवन रॉकेट लॉन्चर्स भी दिए। एंड you won't believe, ये सारा ट्रेनिंग चलता रहा चलता रहा, एंड 82 में इसने क्या किया, अपने आप को गोल्डन टेम्पल के अंदर रेफ्यूज लिया। गोल्डन टेम्पल में रेफ्यूज लेने का फायदा क्या था? He thought that there is not a single government officer who dare to come inside the Golden Temple and take down him, right. ये मिथ उसके सामने थी। तो उस टाइम पे 1984 में गवर्नमेंट ने एक स्ट्रॉन्ग एक्शन लिया, और गवर्नमेंट ने क्या किया, स्ट्रॉन्ग एक्शन के साथ एक जो बिना दाढ़ी के सिख जनरल को यहाँ की कमान दे दी, और ये कमान के साथ उसने पूरा पूरा ये ऑपरेशन किया। और सभी को नाम पता होगा कि ऑपरेशन का नाम क्या है, ऑपरेशन ब्लू स्टार। 1984 का जून का ऑपरेशन ब्लू स्टार है, जहां पे यहाँ पे गोल्डन टेम्पल के अंदर जो भिंडरांवाले थे और उसके सारे सपोर्टर थे उन सभी को मार दिया गया।
उस टाइम पे थोड़ा थोड़ा सिख के बीच में रिजेंटमेंट होना चालू हुआ, सिख एंड हिंदू के बीच में कड़वाश होनी चालू हुई और दिल्ली के अंदर राइट्स फूटे, नॉर्दर्न इंडिया में राइट्स फूटे और इसमें एटलीस्ट कहा जाता है बाय the official document कि सात से आठ हज़ार सिख लोगों की जान इसमें गई थी। और साथ में फिर जाके खालिस्तान का जो पूरा आइडिया था वो वापस एमर्ज होके आया और एमर्ज होने के आने के बाद सबसे पहला जो इंसिडेंट था वो क्या था, तो that was assassination of Shrimati Indira Gandhi. हमारे एक्स पीएम का असैसिनेशन वहाँ पे हुआ। वो पीएम का असैसिनेशन होने के साथ साथ 1986 में दूसरा क्या हुआ कि एयर इंडिया की एक फ्लाइट के अंदर बॉम्बिंग हुआ and nearly more than 200 passenger were killed. उसके साथ जो पंजाब के सिटिंग चीफ मिनिस्टर थे बेअंत सिंह, उनका कार बॉम्बिंग में असैसिनेशन हुआ। और ये जो तीनों जो जितने भी अटैक है वो सारे की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है that was taken by the Khalistani forces. ये खालिस्तानी फोर्सेस ने ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली। उसके साथ अब धीरे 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 खालिस्तान का इश्यू जो है वो शांत होता जा रहा है, there is nothing much more movement. और उस टाइम पे जो भी ये सारे रायट्स हुए, गवर्नमेंट का क्रैकडाउन हुआ, सर्टेन खालिस्तानी आउटफिट को टारगेट किया गया, तो उस टाइम पे सारे जितने यहाँ पे खालिस्तानी सिंपथाइजर थे they all went to the west. और वेस्ट में उन्होंने यूनाइटेड किंगडम में रेफ्यूज लिया, यूनाइटेड स्टेट्स में रेफ्यूज लिया और इवन कनाडा में रेफ्यूज लिया। जब कनाडा में उन्होंने रेफ्यूज लिया तो अपना वहां पे पूरा एक सेंटर बनाना चालू किया, even in Germany, UK, Rome, in Venice and in Canada. So they become their major centre for the Khalistani movement. वहां से वो क्या कर रहे थे, तो वहां से वहां की जो डायस्पोरा है उसको वो मोबिलाइज कर रहे थे। डायस्पोरा को मोबिलाइज करने के साथ साथ वहां से फाइनेंशियल एंड डिप्लोमेटिक एड वो ले रहे थे और दूसरी जो रिलीजियस गवर्नमेंट है, सॉरी रीजनल गवर्नमेंट है, उन सभी को वो इन्फ्लुएंस कर रहे थे so that they can make their base very much strong और फिर जाके इंडिया में वो सारी कुछ चीज़ों को बाहर से वो मोबिलाइज कर सके। और उसमें से ही एक जो 2020 के बाद जो हमारे फार्म प्रोटेस्ट हुए थे, फार्मर बिल्स को लेके प्रोटेस्ट हुए थे, उसमें एक नाम था that is Deep Sidhu. Deep Sidhu ने एक छोटा सा आउटफिट बनाया जिसका नाम है वारिस पंजाब दे। अब ये जो है वो बहुत ही ज़्यादा सेपरेटिस्ट के बारे में बात कर रहा था। तो पहले तो उसने क्या किया, शुरुआत में शुरुआत में उसने फार्म के बारे में बताया, फार्मर्स के बारे में बताया, इनजस्टिस के बारे में बताया, कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बताया, धरना वरना दिया, बट साथ में ये सेपरेटिस्ट आइडियोलॉजी को भी उतना ही ज़्यादा पानी दे रहा था। जब ये सारी चीज़ हो रही थी उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन चल रहा था एंड उनकी मौत दुखद एक हादसे में हो गई। सो, उस टाइम से वापस खालिस्तान बंद हो गया। अगेन जब बाईस, 2022 में ये बंदा, नाम क्या है इसका, अमृतपाल, ये बंदा वापस इंडिया में आता है और वारिस पंजाब दे का हेड बन जाता है। अब दीप सिद्धू की फैमिली का ऐसा कहना है कि इसका और दीप सिद्धू का कोई लेन देना नहीं है, बट जो वारिस पंजाब दे के सपोर्टर है उन्होंने ही इसको, ये दुबई से आए हुए बंदे को क्या बना दिया, चीफ बना दिया। और वहां से अगेन इसने इंडिया में आके सबसे पहला काम क्या किया, अपना भेष बदल दिया।
भेष उसने कैसा किया? सेम भिंडरांवाले जैसा। अब इस तरह से ही भेष उसने पहनना चालू किया, इस तरह से उसने रूरल पंजाब में जाना चालू किया, वहाँ पे वो ड्रग अब्यूज़ के बारे में बात कर रहा है, अल्कोहल रिमूवल के बारे में बात कर रहा है, इक्वालिटी के बारे में बात कर रहा है और साथ साथ में वो सेपरेटिज्म के बारे में बात कर रहा है। एज सच स्पेसिफिकली वो कुछ बोला नहीं कि सेपरेटिज्म कैसे होना चाहिए, बट ही सेड कि even if needed I can even take my own life, I can even give my own life and I can take other lives as well. तो इस तरह से उसने सारा कुछ करना चालू किया। तो somebody, some of the follower even, uh, uh, sees him as a, uh, reincarnation of Bhindranwale. So इस तरह से ये मूवमेंट वापस शुरू हुई। ये मूवमेंट शुरू होने के साथ साथ इंडिया के ऊपर, इंटरनल सिक्योरिटी के ऊपर क्या थ्रेट लेता है ये? तो थ्रेट के बारे में अगर मैं बात करूं तो सबसे पहला है पाकिस्तान और आईएसआई के साथ का कुछ सांठगांठ। ये मेल मिलाप कैसा हो रहा है कि Pakistan is targeting about K two movement. कौन सा? के टू। अब के टू फॉर्मूला क्यों है? तो एक Kashmir and second Khalistan, Kashmir and Khalistan. तो के टू फॉर्मूला के ऊपर आईएसआई काम कर रहा है। पाकिस्तान से जितना भी वहां पे पैसा है, आर्म्स है, अम्यूनिशन है, वो सारा पंजाब में फीड किया जाता है, क्योंकि वहां की बाउंड्रीज जो है it is not so much strict, वो, वो कहीं ना कहीं पोरस है। हमने मिलिटेंट अटैक में भी देखा, गुरदासपुर के अटैक में भी देखा कि ये जो है वो सारे कहाँ से आ रहे हैं, क्रॉस बॉर्डर करके आ रहे हैं। उसके साथ दूसरा क्या हो सकता है, ड्रग एंड मनी लॉन्ड्रिंग हो सकता है। Drug and money laundering is one of the easiest way to fund such kind of movement, such kind of separatist movement. और ये सारी मूवमेंट को पुश करने के लिए what you need, you need finance. और फाइनेंस सबसे इजी, सबसे इलीगल और बहुत ही बड़े पैमाने में कैसे आएगा, तो वो आएगा ड्रग एंड मनी लॉन्ड्रिंग से, राइट। इंटरनेशनल यूनियन कोई भी होगा, वहां से वो मनी को इधर उधर राउंड ट्रिपिंग वगैरह कराएंगे, जो भी इलीगल मनी है, पैरेलल इकोनॉमी है, उसका यहाँ पे यूटिलाइजेशन होगा। और ये जी सारा थ्रेट किसके ऊपर आ रहा है, इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया के ऊपर आ रहा है। क्यों इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया के ऊपर आ रहा है? Because they are talking about the separate state. वो जो यूनियन ऑफ इंडिया है वहां से अलग होने के बारे में बात कर रहे हैं। अगर ये अलग होने के बारे में बात करेंगे और उसको पॉलिटिकल हम फीड ऑन करते जाएंगे, पॉलिटिकल सपोर्ट देते जाएंगे, कहीं से उसका सिंपैथाइजर उठ के आएंगे, तो ऐसी ही मूवमेंट दूसरी हमारी अदर इंसर्जेंसी को भी ये प्रमोट कर सकती है। जैसे कि दूसरी इंसर्जेंसी अभी कहाँ पे चल रही है, तो जम्मू कश्मीर में चल रही है। पाकिस्तान स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म जो है वो यहाँ पे और ज़्यादा एविडेंट हो सकता है, उसको और ज़्यादा सिंपैथाइजर मिलेंगे। अब Sikh and Muslim they both can join the hands, specially of the Khalistani supporter, not the all Sikhs, क्योंकि इंडिया में रहने वाले जो सिख है उनको तो ये चीज़ चाहिए नहीं, बट ये हो कहाँ रहा, कहाँ से रहा है, बाहर से रहा है। सो वो इंडिया के जो सिख है, जो इंडियंस है, उसको मलाइन कर रहे हैं। सो इस तरह से वो क्या करेंगे, एक प्रकार से हेट्रेड क्रिएट करने का ट्राई करेंगे। पहले वो पॉलिटिकल टूल्स यूज कर रहे थे, अब वो रिलीजियस टूल्स यूज कर रहे हैं, सो that कोई भी एक स्टेट के अंदर क्या हो, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आए। और पॉलिटिकल डिस्टेबिलिटी आने के साथ साथ यहाँ की जो पूरी पॉलिटिकल सिस्टम है वो इधर उधर हो सकती है। और पॉलिटिकल सिस्टम जो भी थोड़ी सी इंस्टेबल हुई, सीधी इंपैक्ट किसके ऊपर आएगी, इकोनॉमी पे आएगी। लंका में हमने देखा कि लंका में कैसे इकोनॉमिक क्राइसिस आए, तो वैसे इंडिया में भी इकोनॉमिक क्राइसिस आ सकते हैं। और अगर इंडिया में इकोनॉमिक क्राइसिस आने चालू हुए, so right now India is reflecting और Projecting itself as a global south leader, या तो फिर south east Asia, south Asia का लीडर वो मानता है, और उसके सामने चाइना उठ बैठेगा। जब चाइना आएगा तो वहाँ से भी यहाँ पे इन्फ्यूज़ करेंगे ये सारी चीज़ें। नॉर्थ ईस्ट के ऊपर थोड़ा कुछ चीज़ें होनी चालू हो जाएगी, लद्दाख में इंसर्जेंसी चालू हो जाएगी, हर एक जगह पे जहाँ जहाँ पे इंडिया का कुछ भी थोड़ा सा उनको अपॉर्चुनिटी लग रही है सभी जगह पे ये हो जाएगा। It could be religious, it could be economical, it could be technical as well. Cyber attack जैसी चीज़ों भी यहाँ से इन्फ्यूज हो सकती है, राइट right? और साथ में दूसरा क्या होगा, इंडिया का जो इंटरनेशनल इमेज है उसके ऊपर बहुत ही बड़ी डेंट आएगी। Right now everybody knows that India is a विश्व गुरु। हमने इंडिया ने जहां भी देशों में कहीं पे भी तकलीफ आई है, वो मैनमेड तकलीफ हो और वो नेचुरल तकलीफ हो, India was a first to help them. Let's say Covid, let's say earthquake, let's say economic crisis of Sri Lanka. So India was always there to help them. But ये अगर ऐसी इंसर्जेंसीज, इंसर्जेंसीज बहुत ज़्यादा बढ़ती गई और गवर्नमेंट से थोड़ा सा कुछ भी मिसस्टेप लिया गया वहाँ पे, मतलब कैलकुलेशन में हल्की सी मिस्टेक हो सकती है, अगर ऐसा कुछ हुआ तो सारे जो वेस्ट मीडिया है वो चढ़ बैठेंगे। क्यों? क्योंकि right now India is growing, और जब भी आप ऊपर जाते हो कोई तो टांग खींचने वाला मिल ही जाता है, और यही ये चीज़ें कर सकता है। साथ में now what is the way forward for India? तो वे फॉरवर्ड में हम क्या कह सकते हैं, तो वे फॉरवर्ड पे इंडिया क्या कर सकता है? तो सबसे पहले India can ensure centre state relations. जो हमारा शेड्यूल सेवेंथ है सेंटर स्टेट रिलेशन का, जो बेस्ट सेपरेशन ऑफ पावर का मॉड्यूल है, उसको हम और स्ट्रेंथन कर सकते हैं, और स्ट्रेंथन करके हम स्टेट मशीनरीज जो है हमारी पॉलिटिकल मशीनरीज उसको बहुत ही अच्छा कर सकते हैं। फिर उसके साथ क्या होगा, स्टेट इतना ज्यादा इक्विप होगा कि वो स्टेट में प्रॉस्पेरिटी बढ़ेगी, प्रॉस्पेरिटी बढ़ने के साथ वो ऑटोमेटिकली अपने लिए काम कर पाएगा। साथ में हम क्या कर सकते हैं कि ये जो सारी मूवमेंट है, कहाँ से उनका फंडिंग आ रहा है, मोस्टली इंटरनेशनल फंडिंग आ रहा है। इंटरनली वो इतना ज़्यादा मोबिलाइज नहीं करते, इंटरनेशनली मोबिलाइज करते हैं। तो जब इंटरनेशनली मोबिलाइज करेंगे, so what we need to do, we need to get more and more surveillance. उतना हमें अच्छा सर्वेलेंस लाना है तो पता कर सके कि हम कहाँ से कहाँ मनी घूम के आ रहा है, कहाँ से मनी ओरिजिनेट हो रहा है, कौन से बैंक में जा रहा है। तो इसके अंदर हम एफसीआरए जो हमारा एक्ट है, राइट, एफसीआरए एक्ट को और स्ट्रेंथन बना सकते हैं, उसके सर्वेलेंस को और स्ट्रेंथन बना सकते हैं, ईडी के सर्वेलेंस को और स्ट्रेंथन बना सकते हैं। साथ में we can even contribute, sorry, collaborate with Interpol, we can collaborate with FBI, we can collaborate with any other countries intelligence services to nab such kind of international funding that are fusing such insurgencies. उसके बाद what we can do, हमारी फॉरेन पॉलिसी टॉप नॉच होनी चाहिए। अभी हमारी foreign policy absolutely top notch पर है, बट उसको, उसको यहां से भी ऊपर लेके जाना है हमें। जैसे कि अभी ब्रिटिश हाई कमीशन में क्या हुआ कि इंडियन फ्लैग जो था उसको नीचे ला दिया गया और फा-, खालिस्तानी फ्लैग को ऊपर फहराने का, मतलब लहराने का एक ट्राई हुआ, और वहां पे फिर सीधा ही रिपरकशंस क्या आया, हमने क्या किया, इंडियन गवर्नमेंट ने British high commission in Delhi उसकी सिक्योरिटी हमने ले ली। So now India is in that state, we can do tit for tat.
तो ऐसा हमें और ज्यादा बताना पड़ेगा। Now India is not only the soft power country, now we are hard power country as well. Now India is the fifth largest economy by the GDP and third largest economy by the purchasing power parity. So now there is no way we can look back. There is only way we can go ahead. And so for that, what could be the great path? And that is foreign policy. Foreign policy को हमें और ज़्यादा टॉप नोच बनाना पड़ेगा। उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, तो लोगों में अवेयरनेस डाल सकते हैं। जितनी ज़्यादा लोगों के अंदर हमने अवेयरनेस डाली उतना अच्छा होगा। क्यों ऐसा? क्योंकि लोग जो है वो इजीली मोबिलाइज हो सकते हैं। सोशल मीडिया का एज है, इंटर, इंटरनेट का एज है, वहां पे आप देखा कि ये एज के अंदर जो भी सेंसिटिव मुद्दे हैं उसको इतने बढ़ाए चढ़ाए जाते हैं कि सारे लोग मोबिलाइज हो सकते हैं। तो जो प्रजा सेंसिटिव है उसको और ज्यादा एजुकेशन दो, उसको और ज्यादा फाइनेंशियल पावरफुल बनाओ, उसको और ज्यादा पावरफुल बनाओ, अवेयरनेस कराओ, पॉलिटिकल पावर्स उसके अंदर इन्फ्यूज करो, ताकि जनता थोड़े से भी गलत चीजों की वजह से वो अपने आप को इन्फ्लुएंस ना कर पाए। और जब सिटीजन्स पावरफुल होगा, अगर एक सिटीजन पावरफुल है तो उसका नेशन पावरफुल है, अगर नेशन वीक है तो सिटीजन भी वीक है, और सिटीजन वीक है तो फिर नेशन भी वीक रहना है। साथ में हम क्या कर सकते हैं, इंटेलिजेंस एंड स्टेट पुलिस को और ज्यादा मजबूत कर सकते हैं, सो that हमारा जो लॉ एंड ऑर्डर है वो एकदम अच्छा सा रहे। कहीं पे भी आर्म की मूवमेंट हो रही है, कहीं पे भी पैसे की मूवमेंट हो रही है, तुरंत ही ये लोग एक्टिवेट हो जाएंगे और उसको वहीं का वहीं स्टॉप कर देंगे, उसको वहीं स्टॉप करेंगे, उसके रूट कॉजेज है उसको भी निकाल लाएंगे और उसको हम पूरा पूरा एलिमिनेट कर देंगे, सो that हमारा जो इंटरनल सिक्योरिटी है वो और अच्छा होता जाए। And lastly what we can do, even we can contact FATF, जो फाइनेंसेस को देखती है, जो मनी लॉन्ड्रिंग को देखती है, टेरर फाइनेंसिंग को देखती है, और साथ में United Nation Security Council. If not the United Nation General Assembly, we can talk about United Nation Security Council, we can talk about the reforms in UNSC. और यूएनएससी में रिफॉर्म्स के साथ साथ इंडिया का स्ट्रॉन्ग दावेदारी है वहां पे परमानेंट सीट की। जब इंडिया को परमानेंट सीट मिलेगी तो ये सारी इंसर्जेंसीज ऐसी है जो जहां जहां पे छोटी छोटी मात्रा में कहीं पे भी डिस्टेबिलिटी आ रही है, सभी को हम फाइट कर पाएंगे, राइट। तो ये इंडिया के लिए वे फॉरवर्ड है। यही हमारा two thousand forty seven का इंडिया है, यही India after hundred years of independence होगा, जहां पे पीस हो, यूनिटी हो, इंटीग्रिटी हो, and everybody will be living with the brotherhood and the happiness. World happiness index का रिपोर्ट जो भी आए, we know what we are and we know what we should be. धन्यवाद। That's it from my side. Thank you very much.